1-1-2014 को stock price थी और index था 1-1-2020 को stock price थी और index था 23 March 2020 को जब Nifty lowest point पर था तब stock price थी और index था और current price है और index है यही figures चार्ट में देखते हैं अगर हमें Nifty के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे stock में चार बाते होनी चाहिए एक, लंबी एउदी में share price बढ़ती रहनी चाहिए दो, जब market में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा stock ज्यादा नहीं गिरना चाहिए Nifty के मुकाबले तीन, जैसे ही market recover होती है हमारा stock तेजी से recover भी करना चाहिए Nifty के मुकाबले चार, हमारा share अपने sector का top share होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे के हमारा share Nifty से better है या नहीं यानि की पहले तीन points इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको sector का top share चुनना है तो उस वीडियो की link description में दी गई है 11-2014 को 1 लाग रुपए इस शेर में इनवेस्ट किये 6 साल बाद 1 जानुवरी 2020 को इस शेर में इनवेस्ट किये हूँ 1 लाग रुपए हो गए March में इस investment की value हो गई और करंट share investment की value है 1-1-2014 के दिन एक लाग रुपे निफ्टी-50 शेर्स में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1-1-2020 के दिन निफ्टी-50 में इन्वेस्ट किये हुए एक लाग रुपे हो गए मार्च 2020 में इस इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और करण निफ्टी फिफ्टी इन्वेस्मेंट की वेल्यू है शेर में अप्रिसियेशन ज़्यादा हुआ है इसलिए फर्स्ट पॉइंट शेर ने जीत लिया है सेकंड पॉइंट शेर ने जीता थर्ड पॉइंट शेर में जीता तीनों पॉइंट में निफ्टी हार गया है ओवराल शेर जीता यही एक लाग रुपए की अगर हमने 8% इंट्रेस से फिक्स डिपोजिट की होती तो आज उसकी वेल्यू हो गई होती एवडी के 8% के मुकाबले निफ्टी ने कितने परसंटेज का रिटन दिया यह शेर ने कितने परसंटेज का रिटन दिया विनार है विनार है आज अगर किसी को एक लाग रुपीज इन्वेस्ट करने है तो वो क्या करे यह स्टोक में इन्वेस्ट करे निफ्टी फिफ्टी स्टोक में इन्वेस्ट करे या एवडी में इन्वेस्ट करे यह शेर के और निफ्टी के annualized return percentage हमने देखें वही return percentage अगर भविश में भी continue होंगे तो एक साल के बाद क्या होगा दो एक साल के बाद को क्या होगा झाल कर दिले । झाल करृल बाद कर दो कर दो हो दोरे कि ओप दो कि अंगे झाल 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 झाल